नमस्कार दोस्तों, aaosikhen channel में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन लाई हूँ जिसे आप किसी भी लेडीज़ प्रोजेक्ट में या bachchon ke sweater में डालेंगे ये बहुत ही अच्छा लगेगा और इसे बनाना बहुत ही आसान है। बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं। डिज़ाइन बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि कोई भी डिज़ाइन मैं डालूँ तो वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप कितने भी फंदे डाल सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कितने भी फंदे डाल सकते हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से तो आप अपना दूसरा कलर अटैच कर लीजिए। अब दूसरे कलर के उन से एक फंदा सीधा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे। फिर तो इन्हीं दो फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। एक फंदा सीधा बुनना है, एक फंदे को स्लिप करना है। नेक्स्ट फंदा सीधा स्लिप, ऐसे पर्ल वाइज हम स्लिप करेंगे। नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। सीधा स्लिप, सीधा स्लिप। तो इन्हीं दो फंदों को दोहराते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और ये डिज़ाइन का दूसरा लाइन है। तो स्लिप किए हुए फंदे को हम स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे। इन्हीं दो फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। ऊन अपनी ओर करना है, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, उन दूसरी ओर बुने हुए फंदे को सीधा, उन अपनी ओर स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, उन दूसरी ओर बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे। तो इन्हीं दो फंदों को दोहराते हुए हम पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। तीसरी लाइन और सामने से और दूसरे कलर के ऊन से ही अब जिस फंदे को हमने बुना है उसे हम स्लिप करेंगे और जिस फंदे को स्लिप किया था, इस फंदे को स्लिप किया था तो इसे हम सीधा बुन देंगे। इसे पिछली लाइन में हमने बुना था तो इसे हमें स्लिप करना है और ये देखिए स्लिप किया हुआ फंदा है तो इसे हमें बुनना है। स्लिप करना है, नेक्स्ट फंदे को बुनना है, स्लिप करना है, नेक्स्ट फंदे को बुनना है। तो इन्हीं दो फंदों को दोहराते हुए हमें पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और ये डिज़ाइन का चौथा लाइन है। तो चौथे लाइन में हम बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे, उन अपनी ओर करेंगे, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे।
बुने हुए फंदे को सीधा बुनना है, ऊन अपनी ओर करना है, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेना है। सीधा ऊन अपनी ओर, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करना है। तो दो ही फंदों को हमें इन पूरी लाइन में दोहराना है। बुने हुए फंदे को सीधा बुनना है और देखिए ये धागा दिखाई दे रहा है, यानी ये स्लिप किया हुआ फंदा है, तो इसे हमें स्लिप कर लेना है। और देखिए ये फंदा दूसरा कलर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यानी ये बुना हुआ फंदा है, तो इसे हमें सीधा बुनना है। एक ये देखिए ये धागा दिख रहा है, यानी इसे हमने स्लिप किया है, तो इसे हम स्लिप कर लेंगे और इस अगले फंदे को सीधा बुन लेंगे। तो हमने 4 लाइन कंप्लीट कर लिया। अब इन्हीं 4 लाइनों को हमें अब दूसरे कलर के ऊन से, जो हमारा ये प्राइमरी कलर का ऊन है, इससे बुनेंगे। पहले फंदे को सीधा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे, फिर सीधा बुनेंगे, फिर स्लिप करेंगे। 4 लाइन का ही ये रिपीटेड डिज़ाइन है और हर 4 लाइन बाद हमें ऊन का कलर बदल देना है। डिज़ाइन बेहद आसान है और बेहद खूबसूरत, और बनाने में देखिए कितना आसान है, बिगिनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं। रॉन्ग साइड से स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे। ऊन अपनी ओर स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करना है, बुने हुए फंदे को सीधा बुनना है। अब दूसरे कलर के ऊन से ये तीसरा लाइन है, तो बुने हुए फंदे को स्लिप करेंगे और ये फंदा स्लिप किया हुआ है तो इसे हम सीधा बुनेंगे। तो बुना हुआ फंदा है, इसे हमें स्लिप करना है और देखिए ये स्लिप किया हुआ फंदा है, दूसरे कलर का फंदा है, तो इसे हमें सीधा बुनना है। एक फंदे को स्लिप करना है, नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनना है। एक फंदे को स्लिप करना है, नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनना है। इन्हीं दो फंदों को दोहराते हुए हमें पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। दो ही फंदे का डिज़ाइन है और दो ही लाइन का। एक फंदे को बुनना है तो एक फंदे को स्लिप कर लेना है दोनों साइड से। अब देखिए इस फंदे को हमने बुना है तो इसे हमें सीधा बुनना है, उन अपनी ओर इसे स्लिप किया है तो इसे स्लिप कर लेना है। दो ही फंदे का डिज़ाइन है।
बुने हुए फंदे को बुनना है और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। और यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.